जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का गणित विषय गुरुकुल में। आज के लेक्चर में हम लोग Conformal Mapping के Conformal Mapping यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन के बहुत सारे प्रकार हम लोगों ने देखे थे। उसी विषय में आज हम लोग कुछ और एग्जाम्पल्स को डिस्कस करेंगे। कुछ ट्रांसफॉर्मेशन के प्रकार इस प्रकार से है: ट्रांसलेशन, रोटेशन, मैग्निफिकेशन और इन और इन्वर्जन। ये चारों प्रकार को हम लोगों ने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था। यदि आप लोगों ने Conformal Mapping के स्टार्टिंग के कुछ वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, या फिर आप यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाके हम हाँ, हमारे सारे लेक्चर्स को, वीडियोस को आप देख सकते हैं। आज के लेक्चर में मैं कुछ प्रश्न लेने वाला हूँ। यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कंसिडर द ट्रांसफॉर्मेशन, एक ट्रांसफॉर्मेशन हमें दिया गया है w equal to z e to the power i pi by four under root two. हमें डिटरमाइन करना है रीजन आर डैश को ऑफ डब्ल्यू प्लेन। इसके पहले इस तरीके से एग्जाम्पल मैंने ऑलरेडी लिए हैं। उन एग्जाम्पल्स को देखने के बाद यदि आप आज का लेक्चर देखते हैं तो बहुत आसानी से और बहुत अच्छे से समझ में आएगा और जल्दी समझ में आएगा। हमें रीजन आर डैश निकालना है डब्ल्यू प्लेन। देखिए, एक जेड प्लेन होता है, जेड प्लेन में रीजन आर होता है, डब्ल्यू प्लेन होता है, जेड की मैपिंग डब्ल्यू में होती है, डब्ल्यू प्लेन पे आर डैश होता है। तो हमें आर डैश को निकालना है। अपन को आर यानी कि अपन को आर यानी जेड की वैल्यू यहाँ पे दी गई है। देखो यहाँ पे वैल्यूज दी गई है। डब्ल्यू प्लेन निकालना है हमें corresponding to the rectangular region R. एक रेक्टेंगुलर रीजन हमको दिया है, रेक्टेंगुलर रीजन के हमें पॉइंट्स दिए गए यहाँ पे। क्या पॉइंट्स दिए गए हैं? Bounded by the lines, lines दी गई x equal to zero, y equal to zero, x equal to two, y equal to three. ये अपन को जेड प्लेन पे दिया गया है, ठीक है। तो ये पहले अपन डायग्राम यहाँ पे अगर बनाना चाहे तो पहले बना सकते हैं, फिर बाद में जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद हम u और v के पॉइंट्स को प्लॉट करेंगे। X और y के पॉइंट्स अपने पास x और y के पॉइंट्स दिए गए हैं। तो x की वैल्यू क्या है हमारे पास? X equal to zero, y equal to zero, यानी x axis और अपने पास दिया है y axis। ये अपना x axis है और अपना y axis है, ठीक है। X axis के लिए हम y इक्वल टू जीरो लिखते हैं और y axis के लिए हम x इक्वल टू को जीरो लिखते हैं। X इक्वल टू टू, ये वन हो गया, ये टू हो गया। X इक्वल टू टू पे लाइन चली जा रही है, ठीक है। उसके बाद y equal to three, one two three, ये y इक्वल टू थ्री पे एक लाइन जा रही है। तो ये हमारे पास एक रेक्टेंगुलर रीजन है, ठीक है। ये आर है, हम, हम इसे आर से संबोधित करेंगे, रेक्टेंगुलर रीजन है अपने पास, ठीक है। यह लाइन है y इक्वल टू थ्री और ये लाइन है आपकी x इक्वल टू टू। तो इसे आप रेक्टेंगुलर रीजन कहेंगे, नाम दे देते O, ये पॉइंट को हम नाम दे देते A, इसे नाम दे देंगे हम B और इस पॉइंट को नाम दे देंगे हम C। O A B C, ये हमारे पास रेक्टेंगुलर रीजन आर है। अब हमें इस चीज को पहले सॉल्व करना है। सबसे पहले हम सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, तो जो हमें बाउंडेड रीजन दी थी, लाइंस दी थी, गिवन बाउंडेड रीजन, इसके अनुसार फिर हमने डायग्राम बना लिए, लिखना है। उसके बाद लिखना है हमें द गिवन ट्रांसफॉर्मेशन इज। तो गिवन ट्रांसफॉर्मेशन क्या है हमारे पास, the Given transformation is, given transformation है हमें पर w equal to z e to the power i pi by four into under root two. ठीक है, दिखने में ऐसा अपन को डिफिकल्ट लगता है, अरे बाप रे क्या वैल्यूज दी गई है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। बहुत आसान है, आप देखिए w का मतलब होता है f ऑफ z, w का मतलब होता है f ऑफ z, और f ऑफ z यानी कि w यानी f ऑफ z, जिसे हम लोग u प्लस आई वी कहते हैं। U प्लस आई वी की वैल्यू दी है z e to the power i pi by four into under root two. इसे सॉल्व करेंगे, u plus I v equal to z की वैल्यू होती है x plus I y, e to the power i pi by four को हम लोग लिख सकते हैं cos theta plus i sine theta के रूप में, यानी cos pi by four plus i sine pi by four into under root two. इसे यदि आप सॉल्व करें तो u plus I v is equals to x plus I y, cos pi by four की वैल्यू होती है one by root two, sine pi by four भी क्या होता है अपने पास वन बाय रूट टू। ये तो सभी को पता है, नहीं पता है तो टेबल एक बार फिर से लर्न कर लेंगे जो आपने बचपन में किया था, तो आपको ये वैल्यू समझ में आ जाएगी, पता चल जाएगा। ठीक है, into under root two, under root two one by root two, one by root two common निकल के ये रूट टू से कैंसिल हो जाएगा, क्या बच जाएगा x plus I y into one plus i, multiply करेंगे आप तो x plus I y plus i से मल्टीप्लाई करेंगे तो plus I x minus y, I y into I, I into I, I square which is minus y. तो यहाँ पे रियल आप एक तरफ कर देंगे तो एक्स माइनस वाई एक तरफ प्लस आई कॉमन निकल लेंगे, एक्स प्लस वाई एक तरफ कर देंगे आप। तो यहाँ से अगर आप यहाँ पे आप दोनों को इवेलेट करें, सॉरी इक्वेट करें, तो इक्वेट करने पे आपको क्या मिलेगा, u की वैल्यू मिल जाएगी, u की वैल्यू मिल जाएगी x माइनस वाई, v की वैल्यू मिल जाएगी x प्लस वाई। U और v की दोनों की वैल्यूज मिल गई है। X और y की हमारे पास ऑलरेडी वैल्यूज है, x की और y की वैल्यूज है, ये वैल्यूज हम लोग यहाँ पे पुट कर देंगे। जैसे हम ये वैल्यूज यहाँ पे पुट करेंगे हमें u और v की अलग अलग वैल्यूज मिल जाएगी, जिसके आधार पे हम यूवी प्लेन, ये तो हमारे z प्लेन की डायग्राम थी। Z प्लेन का मतलब है जहाँ पे x एक्सिस और y एक्सिस होता है, क्योंकि z का मतलब होता है अपने पास z यानी x प्लस आई वाई, यानी इसे हम लोग x कॉमा वाई प्लेन भी कहते हैं, x comma x y sorry x y plane भी कहते हैं z प्लेन को हम लोग। U की वैल्यू क्या है, x इक्वल टू, सबसे पहले अगर हम x इक्वल टू जीरो ले, x इक्वल टू जीरो लेने पे क्योंकि x दोनों में है, u और v दोनों में है, तो हमको u की वैल्यू क्या मिल जाएगी, u की वैल्यू माइनस वाई मिल रही है और v की वैल्यू y मिल रही है। तो बट क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं w प्लेन में रखने के लिए, तो w प्लेन पे यदि हम रखें तो w प्लेन पे भी हमें किसी पॉइंट्स को रखना है, हम x वेरिएबल या y वेरिएबल्स को नहीं रख सकते हैं, पॉइंट्स को ही रखते हैं हम लोग। ठीक है, तो इसे अगर पॉइंट्स में बदलना है तो हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ पे इनका एडिशन ले लेंगे, तो u plus v equal to क्या मिल जाएगा, माइनस वाई प्लस वाई अपन को मिल जाएगा जीरो। तो u प्लस वी एक लाइन का इक्वेशन हो गया जिसे हम यहाँ पे प्लॉट कर पाएंगे w प्लेन पे।
अब हमें y की वैल्यू ज़ीरो दी है तो हम y की वैल्यू ज़ीरो लेंगे। अगर y ज़ीरो है हमारे पास तो क्या मिलेगा, u की वैल्यू x मिलेगी और v की वैल्यू भी आपको x मिलेगी। इन दोनों का आपको माइनस लेना पड़ेगा ताकि वेरिएबल हट जाए यहाँ से। तो यदि आप इनका माइनस लेंगे तो वेरिएबल हट जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो। अब x की वैल्यू क्या दी है आपको, x की वैल्यू टू दी है। यदि आप x की वैल्यू यहाँ पे टू पुट करेंगे तो u की वैल्यू आ जाएगी टू माइनस वाई और v की वैल्यू आ जाएगी टू प्लस वाई। क्या करना होगा आपको, y को हटाना है, टू को नहीं हटाना। तो माइनस वाई और प्लस वाई है हमारे पास तो u प्लस we करेंगे और u प्लस we करने पे टू प्लस टू क्या हो जाएगा, four, minus y plus y cancel हो जाएगा, जीरो हो जाएगा वो तो, ठीक है। फिर लास्ट में हमें y की वैल्यू दी है y equal to three, y equal to three put करने पे u की वैल्यू हमें x माइनस थ्री दिख रही है और v की वैल्यू हमें x plus three, x plus three दिख रही है। X को हटाना है तो u माइनस we करना होगा, u माइनस we करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस थ्री और ये भी माइनस थ्री हो जाएगा क्योंकि माइनस we लिया है हमने, तो माइनस माइनस सिक्स, तो ये हो गया माइनस सिक्स, u minus we. अब यहाँ पे ये सारी वैल्यूज अपन को पुट करनी है। U minus v equal to zero आया है, दैट इज हम इसको u equal to we लिख सकते हैं, और अगर हमारे पास u प्लस we आया है तो u को हम इक्वल टू माइनस we लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर यह जीरो है अपने पास, ठीक है, डायग्राम यहाँ से चालू करते हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six तक का हमारे पास काम में आएगा। वन टू थ्री फोर, एक दो तीन चार पाँच छः सात और नीचे एक दो तीन, ठीक है। U इक्वल्स टू we यानी ओरिजिन से पास होने वाली पॉजिटिव डायरेक्शन में u इक्वल टू we ये वाली लाइन हो गई, u इक्वल्स टू we, ये हमारी u इक्वल टू we वाली लाइन हो गई। दूसरी लाइन अपन को दिया है u equals to minus v, u equal to minus v यानी ये वाली लाइन हो गई आपके पास u equals to minus v। उसके बाद u plus v equal to four, अगर हम इसे देखें तो u by four plus v by four equals to दिख रहा है वन, तो u की वैल्यू फोर, v की वैल्यू फोर हमारे पास है, तो u की वैल्यू फोर यानी ये और v की वैल्यू फोर, एक दो तीन चार यानी यहाँ से पास होने वाली एक लाइन है, ठीक है, ये फोर फोर पॉइंट से पास होने वाली एक लाइन है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें दैट इज करके तो u की वैल्यू माइनस सिक्स और माइनस सिक्स को डिवाइड में लाएंगे तो ये plus v by six equals to one, तो u की वैल्यू माइनस सिक्स है, v की वैल्यू सिक्स है, तो u की वैल्यू यानी माइनस सिक्स, v की वैल्यू यानी ये सिक्स, तो इसको हम लोग जोड़ दें यहाँ से इस तरीके से। तो आप देखेंगे ये वाला रीजन, इतना रीजन, ये जो आपका रीजन है ये वाला, ठीक है, इसे हम आर डैश नाम दे देंगे। तो ये आपका ओ है, या फिर इसे ओ डैश नाम दे देंगे, O dash A dash B का डैश सी डैश, ठीक है, O dash A dash B dash C dash. ये आपके पास एक नया रीजन मिला। कहाँ पे मिला बेटा अपन को? ये मिला डब्लू प्लेन पे, ये मिला अपन को डब्लू प्लेन पे। कहने का मतलब इसे हम यूवी प्लेन कहेंगे। यूवी प्लेन का मतलब ये आपका यू एक्सिस, ये आपका वी एक्सिस, यूवी प्लेन पे, ठीक है। यू और वी की वैल्यूज पुट करने पे आपको ये एक रीजन दिखाई दिया, और ये रीजन कैसा है अब इसके बारे में अपन को बताना है। डिटरमाइन द रीजन, रीजन के बारे में अपन को बताना है कि ये रीजन कैसा है, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पे देखिए ये रीजन जो है बहुत छोटा सा है, ठीक है। अब पहली बात छोटा है, यहाँ पे आके बहुत बड़ा हो गया, यानी मैग्निफिकेशन हो गया। अब यहाँ पे जो डायग्राम है इस तरीके से स्थिर है, यहाँ पे थोड़ी सी डायग्राम इस तरीके से आड़ी दिख रही है, दिया आप इन सबको मिटा दे, ये लाइंस को मिटा दे। अब आप इस डायग्राम को देखिए, एक तो बड़ी भी हो गई है और रोटेट भी हो गई है, तो रोटेट यहाँ पे हो गई है। देखिए यहाँ पे रोटेशन आपको लोगों को दिखाई दे रहा है। तो रोटेशन कितने से हुआ है, ऑलरेडी एंगल दिया है आपको, कितना दिया है, पाई बाय फोर। तो ये एंगल है अपने पास pi by four angle rotation दिया है। और मैग्निफिकेशन कितने से बड़ा हो गया है, कितने से वो चौड़ा हो गया है, वो हो गया है अंडर रूट टू, ऑलरेडी अपन को गिवन दिया है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, जो भी नया रीजन हमको मिला है, ठीक है, ये क्या परफॉर्म कर रहा है, यह परफॉर्म कर रहा है रोटेशन को through an angle pi by four. तो इस तरीके से आपको लिखना है एग्जाम में, the given region perform rotation through an angle pi by four और मैग्निफिकेशन हो रहा है, length of magnitude is under root two. तो यहाँ पे अंडर रूट टू से वो बढ़ गया है। तो दो चीज हो रही है, एक तो रोटेशन हो रहा है और रोटेशन का एंगल कितना है यहाँ पे पाई बाय फोर है रोटेशन का एंगल, और मैग्निफिकेशन हो रहा है, कितनी लेंथ से हो रहा है मैग्निफिकेशन, अंडर रूट टू से हो रहा है, ठीक है। तो ये आप लोगों की डायग्राम, ये डब्ल्यू प्लेन रहा, ये आपका एक्स वाई प्लेन यानी जेड प्लेन रहा। तो आशा करता हूँ कि ये वाला एग्जाम्पल तो आपको समझ गया है। इसके बाद हम लोग एक और एग्जाम्पल लेंगे इसी तरीके से, थोड़ा सा बड़ा एग्जाम्पल लेंगे हम लोग। इसके बाद और एक दो एग्जाम्पल को लेने के बाद आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे कि इस तरीके के एग्जाम्पल्स को किस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक है। अगला एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे लिखते हैं दोस्तों। अगला एग्जाम्पल हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, एक रेक्टेंगुलर रीजन आर दिया है अपन को, bounded by the lines, lines के इक्वेशन दिया है, एक्स और वाई के इक्वेशन दिया हम लोगों को, एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू टू, वाई की value one. Determine R dash of the W plane, यानी जेड प्लेन से डब्ल्यू प्लेन पे मैपिंग हो रही है और जेड प्लेन के रीजन अपन को दिया है, अपन को डब्ल्यू प्लेन का रीजन निकालना है into which R is map under the transformation. Transformation एक दिया है हमको, ट्रांसफॉर्मेशन थोड़ा सा बड़ा दिया है, क्या दिया है, under root two e to the power i pi by four into z plus one minus two i. इस प्रकार के एग्जाम्पल अभी हम लोगों ने देखा, इसके पहले यहाँ से लेके इतना दिया गया था, ठीक है। इस ट्रांसफॉर्मेशन से यदि आप देखें तो आपके पास यहाँ पे magnification under root two into z, देखिए ट्रांसलेशन का मतलब क्या होता है? ट्रांसलेशन का मतलब होता है W equal to Z plus alpha, यानी कि Z में कोई तो भी प्लस करके अल्फा वैल्यू दी है तो यहाँ पे ट्रांसलेशन भी हो रहा है। W equal to A into Z यानी मैग्निफिकेशन होता है, तो A यानी अंडर रूट टू इंटू Z, तो यहाँ पे A की वैल्यू भी दी है अंडर रूट टू, यानी मैग्निफिकेशन हो रहा है यहाँ पे। W equals to E to the power I theta into Z, तो यहाँ पे e to the power I theta into Z भी दिख रहा है, तो यहाँ पे आपका रोटेशन भी हो रहा है। और आपने यहाँ पे तीन तीनों चीज़ हो रही है, ट्रांसलेशन, रोटेशन और मैग्निफिकेशन, तीनों चीज़ यहाँ पे हो रही है। तो लास्ट में हमको यही तीनों चीज़ मिलने वाली है। तो जब हम u और v की डायग्राम निकालेंगे w plane पे तो हमें ये तीनों चीज़ें मिलेगी। तो सबसे पहले हम लोग जो गिवन रीजन है उसकी हम लोग डायग्राम निकाल ले। तो x की वैल्यू आपको क्या दी है, x की वैल्यू दी है, y की वैल्यू दी है जीरो जीरो, x की वैल्यू टू दी है, वन टू, x की वैल्यू टू दी है, y की वैल्यू दी है वन। तो ये आपका रीजन हो गया आर, ये आपका रीजन हो गया। इसे ओ ए बी सी के नाम से हम लोग डिनोट कर देते हैं, ठीक है। ये आपकी वैल्यू हो गई, ये x equal to two, y equal to one, यहाँ पे y equal to zero, x equal to zero. ये आपके पास रीजन है। ये हम लोगों ने डायग्राम x और y वाली बना ली है। अब हम लोग यहाँ पे सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गिवन ट्रांसफॉर्मेशन ही। सोल्यूशन में क्या लिखेंगे, सोल्यूशन में जो भी आपको let a rectangular region R bounded by the lines, वो आपको इक्वेशन दिया है, तो पहली लाइन पे आप ये लिख सकते हैं। उसके बाद हम लोग गिवन ट्रांसफॉर्मेशन लिखेंगे। The given transformation is, given transformation क्या है हमारे पास, गिवन ट्रांसफॉर्मेशन दिया है हमको। Given transformation is W equal to under root two e to the power i pi by four into z plus one minus two i, इस तरीके से दिख रहा है। W की वैल्यू यानी W को हम एफ ऑफ जेड कहते हैं, कहने का मतलब u plus I V. बार बार मैं ये लिख रहा हूँ ताकि आपको ध्यान में रहे। Under root two e to the power i pi by four यानी क्या होता है, cos pi by four plus i sine pi by four, अभी हम लोगों ने एग्जाम्पल में देखा, into z plus one minus two i. ये क्या हो जाएगा, under root two cos pi by four यानी क्या होता है, one by root two plus i sine यानी पाई बाय फोर भी होता है one by root two into z plus one minus two i. तो z को भी हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेंगे। Z की वैल्यू होती है x plus i y, z की वैल्यू होती है x plus i y plus one minus two i. अब यहाँ पे देखिए मित्रों, अंडर रूट टू तो अपन निकाल के बाहर रख देंगे तो कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा अपने पास, x plus i y into one plus i plus में वन माइनस टू आई। तो u plus आई वी की वैल्यू हमें यहाँ से मिल जाएगी। मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो x plus i y plus I x minus y plus one minus two i is equals to x minus y X minus y plus one real part एक तरफ, प्लस आई कॉमन निकालेंगे, x plus y minus two, x plus y minus two i common निकल गया। U plus आई वी में से u की वैल्यू क्या मिल गई, हियर u की वैल्यू हमें मिल गई है x minus y plus one and v की वैल्यू हमें मिल गई है x plus y minus two. तो यदि आप x की y की वैल्यूज यहाँ पे पुट करेंगे, x y और ये सारी की सारी वैल्यूज हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे तो हमें u और v की करस्पॉन्डिंग वैल्यूज मिलते चली जाएगी। यदि हम x की वैल्यू ज़ीरो ले तो u की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, x की वैल्यू ज़ीरो लेने पे x हो गया ज़ीरो, तो u की वैल्यू क्या मिलेगी माइनस वाई प्लस वन और v की वैल्यू क्या रहेगी y माइनस टू। तो यहाँ से क्योंकि हमें y को हटाना है, वेरिएबल्स को हटाना है, तो y को हटाना है तो क्या करना पड़ेगा, u प्लस we कर दो आप। तो u प्लस वी आप करेंगे तो minus y plus y cancel हो जाएगा, one minus two is minus one. Y के जगह ज़ीरो लेंगे तो y के जगह आप ज़ीरो लेंगे तो x प्लस वन बचेगा और v की वैल्यू क्या मिलेगी x माइनस टू। हाँ, अब यहाँ पे u माइनस वी आपको करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे भी x प्लस है, यहाँ पे भी x प्लस है, तो u माइनस वी यदि आप करें तो आपको मिलेगा one माइनस ऑफ माइनस टू यानी कि three, u minus v equals to three मिला। X की वैल्यू क्या है हमारे पास, नेक्स्ट वैल्यू है टू, पुट करने पे u की वैल्यू हमें क्या मिल रही है टू प्लस वन यानी three minus y, three minus y और v की वैल्यू क्या मिल रही है वन प्लस वाई। तो यदि आप इसे देखें u प्लस वी यदि आप करें तो u plus v minus y plus y cancel हो जाएगा, वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पे four, three plus one is four. Okay, two x के जगह टू पुट करने में टू टू कैंसिल हो जाएगा, ओनली यहाँ पे बच रहा है y, सो y कैंसिल, यहाँ पे वैल्यू आ गई है थ्री, ठीक है। U की value x plus one is three, ठीक है। नाउ y की वैल्यू वन पुट करने पे हमें क्या मिलेगा, y की वैल्यू वन पुट करने पे u equals to minus one plus one zero, तो x बचेगा, v इक्वल टू y के जगह वन पुट करने पे x माइनस वन मिलेगा, जिसे यदि आप माइनस कर दे u माइनस वी करे तो u माइनस वी करने पे आपको मिलेगा x x कैंसिल हो जाएगा, तो minus minus plus one value आपको मिल रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे लाइन की इक्वेशन आ गई u plus v equal to minus one, तो इसे हम लोग यहाँ पे प्लॉट करेंगे। ये हमारा था z प्लेन, जिसे हम z प्लेन कहेंगे या फिर हम इसे एक्स वाई प्लेन भी कह सकते हैं। एक्स वाई प्लेन यानी यहाँ पे हमने x कॉमा वाई के पॉइंट्स पुट करे हैं, x और y के पॉइंट्स पुट करे हैं। अभी हम लोग यहाँ पे यू वी प्लेन निकालेंगे, जिसे हम लोग डब्ल्यू प्लेन कहते हैं।
U की वैल्यू माइनस वन, इसे हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, u upon minus one plus v upon minus one equals to one. तो u की वैल्यू माइनस वन और v की वैल्यू माइनस वन, ठीक है। तो u equal to minus one और v equal to minus one से एक लाइन पास हो गई हमारी। उसके बाद u की वैल्यू थ्री, v की वैल्यू माइनस थ्री, u की वैल्यू एक दो तीन और v की वैल्यू माइनस थ्री, एक दो एक दो और तीन, ठीक है। तो ये थ्री और ये माइनस थ्री, ये आपका थ्री है। तो ये जो लाइन है आपकी, इस लाइन को हम u minus v equal to three कह रहे हैं। U plus v equals to three, तो u plus v equals to u भी थ्री v भी थ्री, एक दो तीन, ये तीन से पास होने वाली लाइन, ये तीन से हमने पास करा दी। U की वैल्यू वन, v की वैल्यू माइनस वन, u की वैल्यू वन, v की वैल्यू माइनस वन, u की वैल्यू वन है और v की वैल्यू जो है आपकी वो माइनस वन है, तो यानी ये वाली लाइन। तो आप देखें ये वाला इतना रीजन आपका आर डैश कहलाएगा, ये वाला region bounded by this line, ठीक है। इन लाइन से जो अपन को रीजन मिला ये वाला रीजन है, ठीक है। तो हम देखें तो हमारा O जो कि इस तरीके से था अब यहाँ पे बदल गया है, O A dash B dash C dash हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, ठीक है। अब आप इस रीजन को देखें और इस रीजन को देखें तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें परफॉर्म हो चुकी है। पहली बात तो ये जो डायग्राम है इस तरीके से घूम गई है, रोटेशन हो चुका है, इसने अपनी जगह छोड़ के ये रीजन में यहाँ पे नीचे आ गई है। पहले यहाँ पे ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में था, अब यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गया है, यानी ट्रांसलेशन हो गया है, अपनी जगह से हट गई है, रोटेशन भी हो चुका है और मैग्निफिकेशन भी। इसके मुकाबले ये डायग्राम थोड़ी सी बड़ी लग रही है हमें। तो यहाँ पे जो गिवन ट्रांसफॉर्मेशन है, ये जो हमारा ट्रांसफॉर्मेशन है, ये क्या क्या परफॉर्म कर रहा है, रोटेशन, ट्रांसलेशन और मैग्निफिकेशन को परफॉर्म कर रहा है। तो उम्मीद है आज को, आज के लेक्चर में आपको ये जो मैंने पढ़ाया है ये आपको समझ में आया होगा। अगला एक और एग्जाम्पल लेंगे छोटा सा, ताकि आपको एग्जाम में हेल्प हो जाए, क्योंकि वो डेढ़ नंबर के लिए एग्जाम में आता है, डेढ़ दो नंबर के लिए। तो एक और छोटा सा एग्जाम्पल मैं लेना चाहूँगा यहाँ पे, इसको मिटाते हैं, अगला एग्जाम्पल स्टार्ट करते हैं। दोस्तों तीसरा एग्जाम्पल हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है, छोटा सा है और इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, फाइंड द इमेज. हमको इमेज फाइंड करना है। ये एक सर्कल का इक्वेशन दिया है हमें, mod of z minus three i equals to three. जब भी इस तरीके से आपको इक्वेशन दिखता है एनालिटिक फंक्शन में हम लोगों ने डिटेल में देखा है, अगर एनालिटिक फंक्शन हमें अपने दोस्तों तीसरा एग्जाम्पल हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है, find the image of mod of z minus three i equal to three. एक सर्कल का इक्वेशन है, इस सर्कल की हमको एक इमेज निकालना है। अंडर द मैपिंग एक और मैपिंग दी गई है अपन को, मैपिंग कैसी दी है, इन्वर्जन वाली, इनवर्स मैपिंग दी है, w equals to one by z. तो सबसे पहले हम लोग सोल्यूशन यहाँ पे लिखेंगे। सोल्यूशन किस तरीके से होगा भाई, सोल्यूशन में यहाँ पे हम लोग लिखेंगे the Given circle, equation of circle is, equation of circle is the given equation of circle is z minus three i equals to three अपन को दिख रहा है। And the given mapping is, the given mapping, given mapping हमें दी गई है, क्या मैपिंग है, w is equals to one by z। So यहाँ से हम लोग z की वैल्यू निकाल के यहाँ पे पुट कर सकते हैं, यहाँ से तो z की वैल्यू हो जाएगी वन बाय डब्ल्यू, जो कि हम यहाँ पे पुट कर देंगे। देयरफॉर z के जगह one by W minus three i equals to हमारे पास दिया है थ्री, तो ये हो जाएगा आपके पास one minus three i W divided by mod of W equals to three. One minus three i W equals to three, mod of W यहाँ पे चले जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई में थ्री इनके पास। One minus three i W, W की वैल्यू क्या होती है, यू प्लस आई वी, सभी को पता है, one minus three i u plus I v is equals to three. Mod of W का मतलब है again mod of u plus I v. यहाँ से यदि आप देखें तो आप रियल और इमेजिनरी को यहाँ पे मल्टीप्लाई करके अलग करना होगा। One minus three i u minus minus plus हो जाएगा क्योंकि i into i, I square which is minus one, तो ये हो जाएगा one plus three v mod of में equals to three mod of u plus I v. यदि आप मॉड में देखें, मॉड में हम लोग u प्लस आई वी को क्या लिखते हैं, इसे हम लोग लिखते हैं अंडर रूट में u square plus v square. तो यहाँ पे भी रियल पार्ट अंडर रूट में रियल का स्क्वायर, ठीक है, रियल यानी क्या है यहाँ पे one plus three v, one plus three v real है तो वन प्लस थ्री वी का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी क्या है, आई के साथ आने वाला पार्ट, आई के साथ आने वाला पार्ट क्या है हमारे पास माइनस थ्री यू, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास nine u square. Under root दोनों तरीके से हमारे पास कैंसिल हो जाएंगे अंडर रूट, ठीक है, या फिर हम स्क्वायरिंग कर देंगे यहाँ पे, तो ये क्योंकि स्क्वायरिंग ही करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे तीन को अंडर रूट है नहीं, तो वन प्लस थ्री वी का whole square plus nine u square equal to nine u square plus v square. यदि आप इसे ब्रैकेट को स्क्वायरिंग कर दे तो क्या मिलेगा आपको, one plus six v plus nine v square plus nine u square equals to nine u square plus nine v square, nine से मल्टीप्लाई हो गया, नाइन यू स्क्वायर और वी स्क्वायर दोनों कैंसिल हो गया, क्या मिल गई वैल्यू आपको six v plus one equals to zero. तो जो गिवन सर्कल हम लोगों को दिया था उसकी इमेज हमको क्या मिली है, स्ट्रेट लाइन के फॉर्म पे मिली है यहाँ पे। तो the image of given circle is a straight line six v plus one equals to zero, और यही हमको यहाँ पे बताना था। तो ये छोटा सा एग्जाम्पल है जो कि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है। आज के लेक्चर में हम लोगों ने तीन खास इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स को डिस्कस किया है। आशा करता हूँ आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। यदि आज का लेक्चर आपको समझ में आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर करना ना भूले, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम साथियों। धन्यवाद आप सभी का।